नमस्कार, उद्देश्य एकेडमी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग NCERT book class 9 का पहला पाठ संख्या पद्धति की प्रश्नावली 1.6 करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो प्रश्नावली 1.6 में पहला प्रश्न है, ज्ञात कीजिए। तो पहला प्रश्न देखते हैं। पहले प्रश्न में है पहला भाग चौंसठ के घात एक बटे दो, ठीक ना। तो चौंसठ का पहले हम लोग गुणनखंड करेंगे। तो चौंसठ का गुणनखंड दो तिहाई छः, दो दूनी चार, फिर दो से ले जाएंगे तो दो एक कम दो, दो छक्के बारह, फिर दो से दो अट्ठे सोलह, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो एक कम दो। इस प्रकार चौंसठ को हम लिख सकते हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक ना। तो लिख सकते हैं हम लोग दो के घात छः, ठीक ना। तो ये हो गया दो के घात छः के घात एक बटे दो लिखा हुआ है, ठीक ना। तो देखिए ये क्या होता है, थोड़ा सा देख लेते हैं इसको। देखिए यदि इस प्रकार लिखा हो, ठीक ना, तो इसको हम लोग बोलते हैं कि इसको आधार बोलते हैं और इसे घात बोलते हैं, ठीक ना। और ये लिखा किस रूप में है, इसको बोलते हैं हम लोग कि ये घातांकीय रूप में लिखा हुआ है, ठीक ना। तो घातांकीय रूप हो गया, ठीक ना। और अगर इसको हल करेंगे तो दो के घात पाँच का मतलब दो को पाँच बार लिखिए, ठीक ना। और इसको अगर गुणा हल करेंगे तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, ठीक ना। तो ये रहा बत्तीस साधारण रूप में लिखा हुआ है, ठीक ना। तो घातांकीय रूप में दो के घात पाँच और इसको बोलते हैं दो के घात दो के घात पाँच, जिसमें दो आधार होता है और पाँच घात होता है, ठीक ना। तो इस प्रकार हमने इस चौंसठ को घातांकीय रूप में लिख लिया दो के घात छः। अब देखिए दोनों गुणा, दोनों घात है तो दोनों घात गुणा हो जाता है, तो दो के घात छः गुणे एक बटे दो लिख सकते हैं इसको, ठीक ना। तो ये हो गया दो एक कम दो, दो तिहाई छः, तो ये आया दो के घात तीन। तो दो के घात तीन का मतलब दो को तीन बार गुणा कर सकते हैं, तो दो गुणे दो गुणे दो बराबर ये आठ आया। तो इस भाग का उत्तर आठ हो गया। इसमें कौन सा फॉर्मूला लगा है, तो इसमें लिख सकते हैं, देखिए अगर ए के घात पी हो और इसके घात भी क्यू लगा हो तो हम लिख सकते हैं ए के घात पी गुणे क्यू, ठीक ना। तो ये हमने इसमें फॉर्मूला लगाया था, तो ये हो गया। दूसरे भाग में लिखा हुआ है बत्तीस के घात एक बटे पाँच, ठीक ना, तो बत्तीस के घात एक बटे पाँच, तो इसका गुणनखंड करेंगे तो देखिए बत्तीस के गुणनखंड करने पर ये दो के घात पाँच प्राप्त होता है, ठीक ना। यहाँ पे देखिए बत्तीस है, चौंसठ का यहाँ से तो एक दो तीन चार पाँच, मतलब इस बत्तीस को दो के घात पाँच के रूप में लिखा जा सकता है। देखिए यहाँ भी लिख देते हैं हम, बत्तीस का अगर करेंगे तो पहले दो के पाड़ा से कटेगा ये, तो दो एक कम दो छक्के बारह, दो अट्ठे सोलह, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो एक कम दो। इस प्रकार दो पाँच बार आ गया, एक दो तीन चार पाँच बार। तो हम इस बत्तीस को ले सकते हैं दो के घात पाँच और पूरे के घात एक बटे पाँच लिखा हुआ है। अब देखिए दो दो के घात पाँच और पूरे की घात एक बटे पाँच है, तो दोनों घात का गुणनखंड हो जाएगा, गुणनफल हो जाएगा। तो हम गुणा कर लेते हैं इसका, एक बटे पाँच गुणे एक पाँच, तो ये पाँच एक कम पाँच, पाँच एक कम पाँच। इस प्रकार दो के घात एक प्राप्त हुआ। तो दो के घात एक का मतलब ये दो प्राप्त हो गया। तो इस प्रकार अब तीसरा भाग देख लेते हैं, इसमें क्या है, एक सौ पच्चीस के घात एक बटे तीन लिखा हुआ है, तो इसको भी लिख लेते हैं यहीं पर। तो एक सौ पच्चीस के घात एक बटे तीन, तो एक सौ पच्चीस का पहले गुणनखंड कर लेते हैं। तो एक सौ पच्चीस, देखिए ये पहाड़ ये ना दो से नहीं जाएगा, क्योंकि इकाई अंक पर पाँच है तो ये दो से नहीं जाएगा। और यदि इनके अंकों को जोड़कर देखा जाए तो पाँच दो सात एक आठ, ठीक ना। जोड़ने पर अगर अंकों को आठ आया तो वो आठ तीन के पहाड़ा से विभाजित नहीं होता, इसलिए एक सौ पच्चीस तीन के पहाड़ा से विभाजित नहीं होगा। अब इसके बाद पाँच से चेक करेंगे, चूँकि इकाई अंक पर पाँच है तो ये संख्या पाँच से पूर्णतः विभक्त है, तो हम इसको पहले पाँच से विभाजित करेंगे। तो पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, ठीक ना, पाँच दूनी दस, यहाँ दो बच गया, दो बगल में गया तो यहाँ भी फिर पच्चीस हो गया। तो फिर पाँच के पहाड़ा में पाँच पचे पच्चीस। अब देखिए पच्चीस से ये पाँच के पहाड़ा से ही विभाजित होगा तो पाँच पचे पच्चीस और ये पाँच एक कम पाँच हो गया। तो इसका गुणनखंड आया, देखिए पाँच को तीन बार आया, ठीक ना, पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच। इस प्रकार हम एक सौ पच्चीस को पाँच के घात तीन लिख सकते हैं, ठीक ना, तीन बार है तो पाँच के घात तीन लिख लिया और पूरे घात एक बटे तीन लिखा हुआ है। अब देखिए दोनों घातों का गुणनफल कर लिया जाता है, तो तीन गुणे एक बटे तीन बराबर तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन। तो इस प्रकार पाँच की घात एक प्राप्त हुआ, जिसका मतलब ये पाँच हुआ उत्तर। इस प्रकार पहले प्रश्न के तीनों भाग हो गए। अब दूसरा प्रश्न देखते हैं।
प्रश्न नंबर दो का पहला भाग लिखा है नौ के घात तीन बटे दो, ठीक ना। तो यदि हम तीन के गुणनखंड करें तो हमको तीन गुणे तीन ही प्राप्त होगा, तीन त्रिकाई नौ और तीन एक कम तीन, तो तीन गुणे तीन प्राप्त हुआ। इसका मतलब तीन के घात दो लिख सकते हैं हम, ठीक ना। देखिए ये आया तीन गुणे तीन, इसका मतलब हम तीन के घात दो लिख सकते हैं इसको। तो हम लिख लेंगे यहाँ पर तीन के घात दो, अब पूरे के घात तीन बटे ये दो लिखा हुआ है, ठीक ना। अब इसमें क्या सूत्र लगा रहे हैं, देखिए दोनों घात का हम गुणनफल करेंगे तो इसका मतलब यदि ए के घात पी लिखा हो और पूरे के घात क्यू लिखा हो तो हम इसको हल कर सकते हैं, ए के घात पी गुणे क्यू लिख सकते हैं। तो हम इसका गुणन कर लेते हैं। देखिए तीन के घात दो गुणे तीन बटे दो, तो दो एक कम दो, दो एक कम दो, तो देखिए तीन के घात ये तीन बचा, तो हम लिख लेंगे तीन के घात तीन। इसका मतलब तीन को तीन बार लिखिए, तो तीन गुणे तीन गुणे तीन, ठीक ना। इसको आप तीन त्रिकाई नौ नहीं पढ़िएगा, तीन को तीन बार लिख कर फिर गुणा किया जाता है। तो तीन त्रिकाई नौ, नौ त्रिक सत्ताईस, तो ये इस प्रकार ये सत्ताईस उत्तर आया। अब देखिए दूसरा भाग देख लेते हैं। दूसरा भाग में लिखा है बत्तीस के घात दो बटे पाँच, बत्तीस के घात दो बटे पाँच, तो बत्तीस का अगर गुणनखंड करें तो हमको दो पाँच बार प्राप्त होगा होता है। प्रश्न नंबर एक में हमने देखा तो हम इस बत्तीस को लिख सकते हैं दो के घात पाँच, ठीक ना, और ये लिखा है दो के दो बटे पाँच लिखा हुआ है, ठीक ना। बत्तीस का गुणनखंड हमने पहले प्रश्न में भी किया है, यहाँ भी देख लेते हैं। देखिए दो एक कम दो, ठीक ना, एक बच गया, एक बगल में गया तो बारह हो गया, तो दो छक्के बारह, फिर दो अट्ठे सोलह, दो चौके आठ, दो दूनी चार और दो एक कम दो। इस प्रकार दो एक दो तीन चार पाँच बार प्राप्त हुआ, इसलिए हम दो के घात पाँच लिख लिए। अब दोनों गुणा घातों का गुणा कर लेते हैं, तो लिखा है दो के घात पाँच गुणे दो बटे पाँच, दो पाँच एक कम पाँच, पाँच एक कम पाँच कट गया तो बचा दो के घात दो। इसका मतलब दो को दो बार लिखिए तो दो दूनी ये चार आया। तो इस प्रकार दूसरा भाग का उत्तर चार आ गया। अब तीसरा भाग देखते हैं। यहाँ पर तीसरे भाग में लिखा है सोलह के घात तीन बटे चार, तो सोलह के घात तीन बटे चार हो गया। तो इस सोलह का गुणनखंड करेंगे तो देखिए सोलह गुणनखंड करेंगे तो दो से ही विभाजित हो रहा है ये, दो अट्ठे सोलह, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो एक कम दो, मतलब दो को चार बार आया। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर दो के घात चार, अब पूरे के घात तीन बटे चार लिख लिए। अब देखिए दोनों गुण घातों का गुणा कर लेते हैं तो दो के घात चार गुणे तीन बटे चार हो गया, ठीक ना। गुणा कर लिया तो चार एक कम चार और चार एक कम चार, तो दो के घात केवल तीन बचा, ठीक ना। तो दो के घात तीन लिख सकते हैं और दो के घात तीन को मतलब दो को तीन बार लिखना है तो दो को तीन बार लिख लेते हैं, एक दो तीन। अब गुणा करते हैं, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो ये हो गया आठ हो गया। अब चौथा भाग भी देखते हैं। चौथे भाग में लिखा है 125 के घात माइनस एक बटे तीन, तो देखते हैं 125 के घात माइनस एक बटे तीन, ठीक ना। तो इसको भी हल करें, देखिए 125 का गुणनखंड करेंगे तो 5 के घात तीन प्राप्त होता है, ठीक ना। तो इसको भी देख लेते हैं एक बार। 125 को देखिए 5 से विभाजित होगा तो पाँच दूनी दस, दो बच गया, बगल में गया पच्चीस हो गया, तो पाँच पचे पच्चीस, पाँच पचे पच्चीस और पाँच एक कम पाँच, ठीक ना। इसके पहले के प्रश्न में भी ये क्वेश्चन था, 125 का गुणनखंड करना था। देखिए पाँच के घात तीन प्राप्त हुआ और माइनस एक बटे तीन। अब दोनों घातों का गुणनफल कर लेते हैं तो पाँच के घात तीन गुणे एक बटे तीन, ये आया पाँच तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन। इस प्रकार पाँच घात माइनस एक बच गया, ठीक ना, माइनस वन ये बच गया। इस माइनस वन को हटाने के लिए एक बटे पाँच लिख सकते हैं, ठीक ना। तो देखिए इसका फॉर्मूला बताते हैं। यदि ए के घात माइनस पी लिखा हो, ठीक ना, तो इस माइनस पी को, माइनस को हटाने के लिए हम इसको एक बटे ए के घात पी लिख सकते हैं, ठीक ना। जैसे यदि दो के घात पाँच लिखा हो, पाँच लिखा हो तो हम इसको एक बटे दो के घात पाँच लिख सकते हैं। आप चाहें तो दो के घात पाँच को गुणन हल कर सकते हैं तो बत्तीस आ जाएगा, मगर इस माइनस को हटाने के लिए हम इसके व्युत्क्रम कर लेते हैं इसका, ठीक ना। अगर यदि दो बटे तीन के घात माइनस वन हो इस माइनस वन को हटाना हो तो हम इसको तीन बटे दो लिख सकते हैं, ठीक ना। अब घात एक का मतलब यही तीन बटे दो ही प्राप्त होता है, तो इसलिए इस माइनस को हटाने के लिए इसका जो भी दिया उसको व्युत्क्रम कर लेते हैं। व्युत्क्रम का मतलब सीधे शब्दों में ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर कर लेते हैं, ठीक ना। तो इस माइनस वन को हटाया तो एक बटे पाँच लिख लिया, जैसे इसका भी उदाहरण ये रहा, फॉर्मूला लगाया हमने इसमें, ठीक ना। तो इस प्रकार प्रश्न नंबर दो हल हो गया। अब प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन में है पहला भाग, दो के घात दो बटे तीन गुणे दो के घात एक बटे पाँच लिखा हुआ है। तो देखिए इसमें हम क्या सूत्र लगाएंगे। देखिए ये दोनों, देखिए इस वाले में आधार बराबर है, ठीक ना, बस घात अलग अलग है। और ये जो डॉट लगा है इसका मतलब ये गुणा का चिन्ह होता है, ठीक ना, बीच में गुणा होता है ये, ठीक। तो इसको डॉट से भी दिखाते हैं, डॉट का मतलब इन दोनों के बीच में गुणा लगा हुआ है। तो हम इसको लिख सकते हैं, जैसे यदि ए लिखा हो, ए के घात पी हो और बी के घात क्यू लगी हो, सॉरी ए की आधार सेम है तो ए लिख लेते हैं, यहाँ पर ए लगा हो, ठीक ना। तो देखिए आधार अगर बराबर हो और बीच में एक गुणे का चिन्ह लगा हो, ठीक ना, तो क्या करते हैं इसको एक आधार लिख कर इसके घात को जोड़ लिया जाता है, ठीक ना। सिंपल सी ये सर्वसमिका होती है, ये फॉर्मूला है ये घातांक करने का। तो देखिए आधार बराबर हो और बीच में गुणा का चिन्ह लगा हो तो इन दोनों की घात जोड़ ली जाती है। तो देखिए इसको, देखिए इसमें आधार बराबर है, घात अलग अलग है, जोड़ लेते हैं इनको। तो देखिए एक बार आधार लिखा और दोनों घात को जोड़ लिया, दो बटे तीन प्लस एक बटे पाँच। अब इसको हम लोग कैसे जोड़ेंगे, जैसे हम लोग भिन्नों का जोड़ करते हैं। तो अगर देखिए तीन और पाँच का लघुत्तम ले लीजिए, या सीधे तीन पचे पंद्रह कर लिया, पाँच दूनी दस कर लिया, तीन एक कम तीन कर लिया, ठीक ना। पाँच दूनी दस, तीन एक कम तीन, पाँच तिहाई पंद्रह। तो ठीक ना, इसको आप इधर भी चाहें सिंपल अगर इसको हल करके और यहाँ पर एक बार में भी लिख सकते हैं, यहाँ पर जैसे इसको हल किया जाता है, ठीक ना। तो पाँच और तीन का पहले लघुत्तम लेंगे, ठीक ना। तो इसका पाँच और तीन का लघुत्तम तीन और पाँच का, तो वही तीन पचे पंद्रह ही आएगा। किसी भी पाना से ये तीन और पाँच नहीं विभाजित होगा, तो इनका लघुत्तम पंद्रह आ गया। पंद्रह में पहले नीचे वाले का भाग किया जाता है, तो पंद्रह में अगर तीन का भाग किया जाए तो तीन पचे पंद्रह, पाँच आया, ठीक ना, पाँच आया तो पाँच जो भी उत्तर प्राप्त होता है उसका ऊपर वाले में गुणा कर लिया जाता है। तो तीन पचे पंद्रह, पाँच आया, पाँच का गुणा दो में करेंगे तो पाँच दूनी दस प्राप्त हो गया। इसी प्रकार इस पंद्रह में पाँच से भाग करेंगे तो पाँच तिहाई पंद्रह, ठीक ना, थ्री आया, उस थ्री का एक में गुणा करेंगे, ठीक ना, नीचे वाले का भाग करते हैं, जो भी उत्तर प्राप्त है उसका ऊपर वाले में गुणा कर दिया जाता है। तो पंद्रह में पाँच का भाग करेंगे तो पाँच तिहाई पंद्रह, तीन आया, तीन एक कम तीन आया। देखिए अपना ये आ गया है। इसके बाद ये तेरह बटे पंद्रह लिख सकते हैं इसको, तो इसको हम लिख सकते हैं तेरह बटे पंद्रह, ठीक ना। तो ये इस प्रश्न का ये हल हो गया। इसी प्रकार इसका दूसरा भाग भी देख लेते हैं यहीं पर। तो दूसरा भाग क्या लिखा है, एक बटे तीन लिखा है, एक बटे तीन के घात तीन और पूरे के घात सात लिखा हुआ है, ठीक ना। तो यदि इस तरह का दिया हो तो इसका क्या करते हैं, सीधे घात का गुणा कर सकते हैं हम लोग। लिख सकते हैं एक बटे तीन के घात तीन, ठीक ना। एक बटे एक को तीन बार करिए तब भी एक आएगा, और तीन की घात तीन ये लिखा हुआ था, इसलिए हम पूरा ब्रैकेट लगाकर तीन लिख सकते हैं, और ये लिख सकते हैं ये घात सात। इस प्रकार देखिए एक बटे तीन यहाँ आधार का काम कर दिया, और ये इस एक बटे तीन का घात तीन अब पूरे के घात सात लगा हुआ है, तो दोनों का घात गुणा कर सकते हैं हम। तो लिख सकते हैं यहाँ पर एक बटे तीन गुणे तीन गुणे सात, तो ये हो गया एक बटे तीन गुणे सात त्रिक इक्कीस आ गया, ठीक ना। तो एक बटे तीन इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। देखिए ये एक को इक्कीस बार करिए तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, एक ही आएगा। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं एक बटे तीन के घात इक्कीस लिख सकते हैं, ठीक ना। ये हो गया, जिस रूप में शुरू में क्वेश्चन दिया था उस रूप में भी हो गया। अब इसको हम लिखिए, देखिए नीचे लिखा हुआ है, इसको हम ऊपर भी लिख सकते हैं ऐसे तीन के घात इक्कीस, चूँकि ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर आए तो चिन्ह बदल जाता है, तो ये नीचे से हम ऊपर ला रहे हैं, है ना, हर से अंश में ला रहे हैं, तो ये घात माइनस में हो जाएगा, ठीक ना। अब अगर इसको हम लिखें तो फिर ये इस रूप में लिख सकते हैं। माइनस हटाने के लिए हमने पहले बताया था, इसको बटे में, है ना, व्युत्क्रम करते हैं इसका, तो एक बटे तीन की घात इक्कीस या तीन की घात माइनस इक्कीस लिख सकते हैं, ठीक ना। तो इस प्रकार ये थर्ड भाग भी हो गया, सेकंड भाग हो गया। अब थर्ड भाग देखते हैं इसका। तो तीसरा भाग में लिखा है ग्यारह के घात एक बटे दो बटे ग्यारह के घात एक बटे चार। तो देखिए इसमें क्या लगाएंगे, देखिए ये चीज़ था, देखिए आधार दोनों दोनों के बीच में गुणे का चिन्ह था। अब देखिए दोनों आधार तो सेम है, वन वन ही है, मगर ये बटे में लिखा हुआ है, है ना, तो भाग के रूप में लिखा हुआ है। तो अगर इसको हम फॉर्मूला लिख लेते हैं यहाँ पर, यदि ए की घात पी लिखा हो और ए के घात क्यू लिखा हो, ठीक ना, अंश और हर में दोनों में आधार बराबर हो तो घात देखिए माइनस हो जाता है इसका। एक आधार लिखकर p माइनस क्यू लिख सकते हैं, ठीक ना। ये नीचे से ऊपर करेंगे तो वही चीज़ बात हुआ। तो देखिए इसको क्या करिए, ऐसे लिख सकते हैं ग्यारह के घात एक बटे दो माइनस एक बटे चार। देखिए इस फॉर्मूले से हमने ये लगा लिया, एक बटे दो में एक बटे चार को घटा लिया, ठीक ना। तो इसको अब इसका लघुत्तम जैसे इसको हल करते हैं, लघुत्तम लेके उसको ऐसे लघुत्तम लेके हल कर लेंगे। देखिए दो और चार का लघुत्तम चार ही प्राप्त होगा। अगर चार में देखिए चार में क्या करेंगे, पहले दो से भाग करेंगे, ठीक ना। तो चार में दो से भाग करेंगे तो दो दूनी चार, ठीक ना, दो के पढ़ा में चार दो बार में आता है, तो दो आया, दो का जो भी आया उसका ऊपर वाले में गुणा करेंगे तो दो एक कम दो माइनस, फिर क्या करते हैं चार में चार का भाग करेंगे तो सेम संख्या का सेम संख्या हम भाग करते हैं तो एक बार में चला जाता है, तो चार एक कम चार एक बार में गया, तो एक का गुणा एक में करेंगे तो ये एक प्राप्त हो गया। ये आया दो में एक गया, एक बटे चार प्राप्त हो गया, ठीक ना। तो इस प्रकार ये, ये तीसरा भाग भी हो गया, एक भाग और बचा है। देखिए इसको हम एक और तरीके से भी कर सकते हैं। तो देखिए इसी क्वेश्चन को मैं फिर लिख के दिखाता हूँ। ग्यारह के घात एक बटे दो बटे ग्यारह के घात एक बटे ये चार लिखा हुआ है, ठीक ना। तो क्या करेंगे, पहले ग्यारह के घात एक बटे दो लिख लिया और देखिए इसको हम नीचे से ऊपर ला रहे हैं, ठीक ना। तो नीचे से ऊपर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, ग्यारह के घात माइनस एक बटे चार, ठीक ना। जैसे कोई भी चीज़ नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे करते हैं हम लोग तो इसके घात का चिन्ह बदल जाता है। तो ये प्लस में था, ऊपर गया तो माइनस में आ गया। अब देखिए क्या हो गया, आधार दोनों बराबर है और दोनों के बीच में गुणा का चिन्ह लगा हुआ है। तो क्या करेंगे इसमें, तो इसमें फॉर्मूला लग जाएगा। देखिए ए के घात पी गुणे ए के घात क्यू लिखा हो, देखिए आधार बराबर हो तो इसकी घात जुड़ जाती है, ठीक ना। तो हम यहाँ पर लगा सकते हैं, देखिए आधार है तो एक बार आधार लिख लेते हैं इसको, एक बार आधार लिखा एक बटे दो प्लस माइनस एक बटे चार, देखिए दोनों के घात को जोड़ लिया तो ये जाएगा एक बटे दो माइनस एक बटे चार। तो इसको जब हल करेंगे तो देखिए इसको हल किया तो एक बटे चार प्राप्त हो गया, तो हम इसको एक बटे चार लिख लेते हैं। तो इस प्रकार ये तीसरा भाग हो गया। अब एक चौथा भाग एक और बचा है उसको कर लेते हैं। तो चौथे भाग में लिखा है, चौथे भाग में है सात के घात एक बटे दो गुणे आठ के घात एक बटे दो। अब देखिए इसमें क्या है, आधार अलग अलग है मगर घात एक है, ठीक ना। तो इसको हम लिख सकते हैं, देखिए यदि ए के घात p लिखा हो और b के घात भी p लिखा हो, ठीक ना, आधार अलग अलग है बट घात एक है, हम इसको लिख सकते हैं ए बी के घात p, ठीक ना, ए बा पी ऐसे। तो अब क्या करेंगे इसको, देखिए इन दोनों गुणा कर लेंगे, गुणे का चिन्ह है इसमें, तो लिखेंगे सात गुणे आठ के घात एक बटे दो लिख सकते हैं। तो ये हो गया आठ सत्ते छप्पन के घात एक बटे दो। तो इस प्रकार प्रश्न नंबर तीन के सभी भाग हो गए और ये प्रश्नावली समाप्त हो गई। धन्यवाद।